Hello everyone, welcome back to my channel. मैं रेखा अपने चैनल Rekha's Small World में फिर से आपका एक बार स्वागत करती हूँ। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो अभी सुबह के बज रहे हैं साढ़े चार और बबलू जी अभी जा रहे हैं जमशेदपुर, तो उनके लिए थोड़ा सुबह सुबह मैं नाश्ता बना रही हूँ। लिट्टी मैंने रात में सब भर के फ्रिज में डाल दिया था, उसी को सेक रही हूँ। और मैंने बनाई आलू बैंगन की सब्ज़ी और रात में मैंने बना लिया था अंगूरा। तो इनको लिट्टी, रोटी, आलू बैंगन की सब्ज़ी और अंगूरा दे दूँगी ताकि सारा दिन मंडे जो है वो आराम से निकल जाए और घर का खाना भी मिल जाए। तो बस मैंने सारा खाना पैक कर लूँगी क्योंकि सारा खाना जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। और इनके जाने के बाद ना थोड़ा सा लेट होंगे क्योंकि पाँच बजे निकल जाते हैं। इनकी जो बस रहती है सुबह सुबह ही रहती है और वो नौ बजे जमशेदपुर पहुंचा देती है इनके ऑफिस टाइम से बहुत पहले, तो इनके लिए सफिशिएंट रहता है ये टाइम। तो बस इनके जाने के बाद मैं थोड़ा सा लेटूंगी और सात साढ़े सात बजे उठ के अपनी नींद जो है वो पूरी कर लूँगी, तो ही मैं दूसरा काम करूँगी। तो बस अब मैं उठने जा रही हूँ सोने और उठी हूँ मैं साढ़े सात बजे और मैंने चाय वगैरह बना के पी लिया है। दोनों बच्चे अभी सो रहे हैं, सॉरी ओजस तो चला गया है अपना प्रैक्टिस में, मुस्की सो रहा है। और उसके बाद खाना तो मेरा रेडी था, बस रोटी बनाना था। नाश्ता तो मेरा बिल्कुल रेडी हो गया था सुबह में ही चार साढ़े चार पाँच बजे। तो मैं सोची क्यों ना कुछ मीठा बना ले, तो मैं बना रही हूँ आज Bread का rasmalai. तो सबसे पहले मैंने एक लीटर दूध को ना रिड्यूस कर करके उसको अच्छे से मतलब गाढ़ा कर लेना आपको, जैसे रबड़ी का जो कंसिस्टेंसी होता है ना उसमें उसको कन्वर्ट कर लेना। और मैंने बहुत पतली सी एक चाशनी बनाई है, मतलब एक तार की चाशनी आप कह सकते हैं उसको। तो मैंने दो चम्मच चीनी लिया है, मैंने दो बहुत बड़े चम्मच चीनी मैंने लिया है और एक कप पानी, ताकि जो पतली सी चाशनी है वो बने। और उसके बाद इसको ज़्यादा उबालना नहीं है, बस दो तीन मिनट उबा, उबा, उबाल आ जाए ना तो इसको बंद कर देना है। तो इसमें हम लोग बस जो Bread है ना हमारा उसको डिप करेंगे और कुछ काम नहीं है इसका। और ज़्यादा मीठा भी ना इसमें अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि आगे आप रेसिपी में देखिएगा कि कुछ और भी जगह मैंने चीनी डाला है तो ज़्यादा मीठा हो जाता है, इसलिए मैंने बहुत पतली सी चाशनी मैं इसके लिए तैयार कर रही हूँ। और ये सफिशिएंट होता है, मुंह में बहुत अच्छा सा मतलब टेस्ट आता है, बहुत ज़्यादा मीठा वाला टेस्ट नहीं आता है। ये चाशनी जो है मेरी बिल्कुल रेडी हो गई है, इसमें उबाल आ गया है। अब मैं इसको बंद कर दूँगी और मेरा दूध जो है वो लगातार मैं इसको चला रही हूँ। आ, इसी मतलब कि बर्तन में आप चाहें तो अच्छा रहेगा आपके लिए, मोटी जो तली का बर्तन होता है ना वो ले लें, लेकिन मैंने थोड़ा सा आलस कर दिया और मैं इसी में उबाल ले रही हूँ। पानी भी मेरा बिल्कुल रेडी है, उबाल आ गया है और मैं उसको बंद कर दी। और देखिए दूध भी मेरा लगभग मतलब एक लीटर से वो आधा लीटर हो गया है और काफ़ी गाढ़ा हो गया है। बीच बीच में सारे जो मलाई जम जाते हैं ना उसको भी निकालते रहें। और अब मैं इसमें थोड़े से डाल दूँगी ड्राई फ्रूट्स ताकि जो टेस्ट है वो कोई कमी ना रहे। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं डालूँगी इसमें, थोड़ा सा पिस्ता, काजू और पिस्ता बादाम। तो और मैंने इधर Bread को ना कट कर लिया ट्रायंगल शेप में। आपको जो शेप पसंद हो, राउंड, स्क्वायर जो भी हो आप उसे डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने क्रश कर लिया है पिस्ता, बादाम और काजू को, और मैं इसमें डाल दे रही हूँ। और आप Bread को अच्छे से मतलब कि दोनों किनारे के जो जो साइड वाले पार्ट रहते हैं उसको हटा दें तो, तो बहुत सुंदर लगता है। उसके बाद अगर आप चाहें तो उसको डाल सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, बट वो थोड़ा सा ना सुंदर नहीं लगेगा वो। तो आपकी जैसी इच्छा वो कर सकते हैं। थोड़ी मेहनत लगेगी, लेकिन जो डिश बन के रेडी होगा ना वो बहुत मतलब सेटिस्फाइंग रहता है कि चलो आजकल कुछ खाने के बाद गर्मियों में मतलब ठंडा ठंडा कुछ खाने का मन करता है मीठा, तो आप इसको खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो बस इसको मैं बना ले रही हूँ। तो दूध मेरा बिल्कुल अब रेडी हो गया है। रेडी तो नहीं बोलूँगी, अभी दस मिनट नहीं सॉरी पाँच मिनट और उबालूँगी ना। और मैंने इसमें हल्की सी एक चम्मच चीनी डाली है, आप चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं डाल देती हूँ ताकि हल्का सा मीठापन दूध में रहे अपना। तो बस मेरा दूध जो है बिल्कुल रेडी हो गया है, देख लीजिए। इसके बाद मैं लूँगी एक नॉन स्टिक पैन, ज़्यादा अच्छा रहेगा आप नॉन स्टिक पैन ही लें। और उसमें मैं डालूँगी बिल्कुल देसी घी। जो देसी घी है ना, इसको स्किप नहीं करना। आप किसी भी हालत में ना रिफाइंड या राइस ब्रान ना लें या कोई और तेल ना लें, ऑलवेज़ यूज़ घी। तो घी में इसको अच्छे से डीप फ्राई कर लेना है दोनों तरफ से अलट पलट करके। मैंने ज़्यादा घी नहीं डाला, इसे थोड़ा सा पलटना पड़ेगा। अगर बहुत तेल, बहुत घी रहे कढ़ाई में तो आराम से वो डीप फ्राई हो जाएगा। तो बस इसी तरह से आपको फ्राई कर लेना दोनों साइड से। आ, लेकिन घी को स्किप मत करिएगा, नहीं तो इसका टेस्ट जो है जैसा मैं बता रही हूँ ना वैसा बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो घी में इसको अच्छे से फ्राई करना है दोनों तरफ से। और एक बार आप लोगों को मैं रिमाइंड करा देना चाहूँगी कि अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लें, जो नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मैं अपने चैनल पे डेली ब्लॉग का वीडियो डालती हूँ, कुकिंग की वीडियो डालती हूँ, कुछ मतलब मेकअप वगैरह जो भी मेरे लाइफ में चल रहा है, कभी ट्रैवलिंग का, तो इस तरह का मैं वीडियो डालती रहती हूँ। आप मेरे चैनल को विजिट करें, आपको बहुत सारी वेराइटीज़ मिलेगी वीडियो के, तो ज़रूर देखें, सराहें। तो बस मेरा जो ये Bread है ना, देखिए दोनों तरफ कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन ये फ्राई हो गया है। जितना भी Bread कट किया है ना मैंने सबको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। और उसके बाद सारा काम जो है मेरा डन हो गया है। अब बस इसको क्या करना है, प्लेटिंग करना है। तो बस प्लेटिंग जब तक अच्छे से ना हो ना तो खाने का मज़ा जो है ना वो रह जाता है। तो अच्छे से प्लेटिंग करें, हस्बैंड को खिलाएं, बच्चों को खिलाएं। और मतलब गर्मी को जो है ना ठंडा ठंडा जो ये है Bread मतलब क्या बोलते हैं उसको, Bread rasmalai इसको एंजॉय करें। तो Bread को अच्छे से जो हमने सीरा बनाया है ना उसमें अच्छे से डिप करना, दोनों तरफ से इसको दो तीन मिनट छोड़ दीजिएगा ताकि जितना भी जो सीरा है वो अच्छे से इसको एब्जॉर्ब कर ले। अलट पलट देना है उसको ताकि दोनों तरफ से जो है वो चाशनी जो है उसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद ही इसको हम लोग प्लेटिंग करेंगे। तो जितना भी आप Bread तल के रखे हैं या तो अभी उसको डाल सकते हैं चाशनी में, या फिर जब आप सर्व करना चाहें उस समय भी आप आ, उसको डाल सकते हैं, लेकिन उस समय आपको चाशनी जो है ना वो गर्म करके रखनी पड़ेगी। तो भाई मैं तो बहुत आलसी हूँ, तो इसलिए मैंने तो सारा डिप करके अभी रख लिया है, और जब कभी सर्व करना होगा तो उसमें ऊपर से रबड़ी डालूंगी और सर्व कर दूंगी। तो बस हमारा जो Bread rasmalai है, इजी, बहुत इंस्टेंट बनने वाली, रेडी हो गई है। अब इसकी है प्लेटिंग की बारी। तो मैंने ले लिया अच्छा सा प्लेट, ताकि मतलब मेरे बच्चों को ना मिठाई बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, मुस्की तो बिल्कुल भी नहीं खाता है, वो जिसको थोड़ा थोड़ा पसंद है, rasmalai उसको बहुत पसंद है, इसीलिए मैंने ये रेसिपी ट्राई की। आ, मैं पहले ही बहुत बनाती थी, लेकिन जानती हैं कितना सारा ऑयल खाऊंगी, ऐसे ही मेरा वज़न जो है ना काफ़ी बढ़ गया है। मतलब अभी मैं सिक्सटी सेवन मेरा वेट हो गया है, जबकि मैं मतलब छः महीना पहले मैंने अपना वेट करवाया था तो मैं सिक्सटी थी, मतलब सात के जी मैंने पुट ऑन कर लिया है। तो डर भी लगता है, लेकिन क्या करें, कंट्रोल भी नहीं <laughs> होता है। तो बस इसको प्लेटिंग कर लिए इस तरह से, आप जैसे भी चाहें उसको प्लेटिंग कर सकते हैं, मैंने इस तरह से किया है। और मतलब क्या बताएं, इतना टेस्टी मतलब लगता है नहीं, आप मैंने बाज़ार की जो मिठाइयाँ होती हैं उसको खाने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप चाहें, हाँ एक टिप और देना चाहूँगी, आप rasmalai का जो ये रबड़ी बनाए ना उसको अच्छे से आप एक बार मिक्सी में घुमा देंगे बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। तो ऐसे भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ घर में खाना है तो कैसे भी मतलब खा सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर मतलब जो मार्केट में मिलता है उसको अच्छे से स्मूथ करने के लिए एक बार चला देता है मिक्सी में। तो हमारी बहुत ठंडी ठंडी सी rasmalai जो है Bread की वो रेडी हो गई है। और बस शाम में का जो मेरा खाना है ना मेरे घर का, आप लोग को मतलब मेरे बच्चों को इतना ज़्यादा पसंद है, कुछ मैं बताना चाह रही हूँ। देखिए चूल्हे पे मैं पका रही हूँ हरी मिर्च तीन, इस तरह बिल्कुल मतलब क्या बोलते हैं रॉ जो होता है ना फूड, उस तरह से खाना, बिल्कुल प्रिमिटिव एज में जो लोग खाते होंगे ना उसी तरह से। लेकिन हम लोगों को बहुत पसंद है ये Machhli ka Chokha. जब भी मेरे घर मछली आता है ना तो मतलब इसके Chokha बनाने के लिए आपको रोहू या कतला fish होता है वो बेस्ट होता है। तो बस वही रात में बबलू जी लाए थे, तो वो तो सुबह उस दिन खाए संडे को पूरा, तो बोले अब मंडे को सुबह सुबह चले गए, तो दो चार पाँच पीस था वो बच गया, तो वजह से बोला चलो इसका Chokha बनाओ। तो देखिए लाल मिर्च को भी पका लेना है इस तरह से, और हरी मिर्च को भी इस तरह से पका लेना है।
ताकि वो अच्छे से वो पक जाए अंदर से। और उसके बाद हमको क्या करना है, उसको ठंडे होने के लिए छोड़ देना है। और इधर जो फ़िश है ना, उसके सारे कांटे जो है ना वो अच्छे से निकालना है, नहीं तो फिर मज़ा नहीं आएगा Chokha का। अब एक आध कांटा छूट जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन हाँ सारे कांटे जो है ना वो अच्छे से निकाल लेना है। इसमें मतलब थोड़ा सा टाइम लगता है। और चाहे तो अगर फ़िश बहुत ठंडी हो गई फ्रिज में रखने की वजह तो आप इसको एक बार चूल्हे में रख के उसको गर्म भी कर सकते हैं। लेकिन मेरा फ़िश जो है वो मैं फ्रिज में नहीं रखी थी, तो बाहर था तो बहुत ठंडा नहीं था। तो सबसे पहले अच्छे से सारा जो उसका कांटा है ना वो निकाल लेना है। लगभग मैं सारे कांटे जो है निकाल लेती हूँ, थोड़ा मोड़ा जब बचता है ना तो Chokha को जब मलते हैं तो उसमें निकल जाता है। ये मेरा जो नाइफ़ है वो ठंडा हो गया था तो मैंने इसे इस तरह से कट कर ले रही हूँ। इसमें डालना है आपको चार पाँच लहसुन की कलियाँ, बिना पकाए उसको मत पका, नहीं पकाइएगा, वो कच्ची पड़ती हैं। तो लहसुन चार पाँच मैंने कट करके रख लिया है। और ये पकाई हुई हरी मिर्च और लाल मिर्च को अच्छे से मिला देना है। फिर इसमें डालना है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और फिर डालना है कच्चा सरसों तेल। हाँ, सरसों तेल को पका के बिल्कुल मत डालिएगा, क्योंकि उसकी जो झांस आती है ना इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो आप थोड़ा सा नमक भी है ना, जैसा भी नमक टेस्ट में आप खाते हैं उसे हल्का सा तेज़ रखेंगे तो उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। बस इसमें नमक और तेल डाल करके आ, मिला देना है। कोई धनिया पत्ता वगैरह नहीं डालना है। इस एकदम बिल्कुल ऐसे ही है। पुराने ज़माने में जब हमारी मतलब कि नानी मेरी बनाती थी ना खाना, चूल्हा पे हम लोग सारा मछली को पका लेते थे और इस तरह Chokha बना के खाते थे, बहुत मज़ा आता था। तो बस रात का डिनर देखिए, Chokha, रोटी और खीरे का रायता। धन्यवाद फ्रेंड्स मेरे वीडियो को देखने के लिए। अगर पसंद आएगा तो please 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 like, subscribe और शेयर कर दीजिएगा। Thank you.